आज हम बात करेंगे parietal lobe की, जिसको सेंसरी कॉर्टेक्स भी बोलते हैं। हमारे brain का parietal lobe रिस्पॉन्सिबल होता है परसेप्शन और सेंसेशन के लिए। ये रिस्पॉन्सिबल होता है सेंसरी डाटा को प्रोसेस करने के लिए। Parietal lobe कहाँ से कहाँ तक होता है? तो parietal lobe central sulcus से लेकर ऑक्सीपिटल लोब तक होता है और नीचे टेम्पोरल लोब तक होता है। इसमें दो सल्कस होते हैं। तो parietal lobe और ऑक्सीपिटल लोब के बीच में होता है पेराइटो ऑक्सीपिटल सल्कस और parietal lobe और टेम्पोरल लोब के बीच में होता है लेटरल सल्कस या सिल्वियन सल्कस। एक्चुअल में parietal lobe काम कैसे करता है? यहाँ सिर्फ बॉडी की सेंसेशन की बात हो रही है, ना कि स्पेशल सेंसेस की। तो डिफरेंट रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं बॉडी पर, जैसे कि टच के लिए, टेम्परेचर के लिए, proprioception के लिए, मूवमेंट के लिए। तो यहाँ से इम्पल्सेस जाएगी पाथवे के थ्रू parietal lobe में डिफरेंट एरियाज में, और वहाँ परसेप्शन, इंटीग्रेशन और रिकॉग्नाइजेशन होगा। अब कैलकुलेशन और बॉडी इमेज के लिए भी यही एरिया रिस्पॉन्सिबल है। Parietal lobe में तीन मेन एरियाज हैं, somesthetic area one, somesthetic area two, somesthetic association area. Somesthetic area one को somatosensory एरिया वन और प्राइमरी सोमेस्थेटिक एरिया या प्राइमरी सेंसरी एरिया भी बोलते हैं। हेमिस्फीयर के लेटरल सरफेस में पोस्ट सेंट्रल गायरस और हेमिस्फीयर के मीडियल सरफेस के पैरासेंट्रल लोब्यूल में ये प्राइमरी सोमेस्थेटिक एरिया प्रेजेंट होता है। इसमें तीन एरियाज होते हैं, three two one. Area three anteriorly present होता है और एरिया वन और टू पोस्टीरियरली प्रेजेंट होता है। कनेक्शन की बात करें तो थैलेमस से सेंसरी फाइबर्स आते हैं सोमेस्थेटिक एरिया वन में। अब होमोलोगस और लोकलाइजेशन की बात करते हैं तो बॉडी के डिफरेंट सेंसरी एरियाज होते हैं प्राइमरी सेंसरी एरिया में, वो भी इन्वर्टेड मैनर में, जैसे कि मोटर एरिया के थे। मीडियल सरफेस में लोअर पार्ट होता है बॉडी का और लेटरल सरफेस में अपर पार्ट होता है बॉडी का। होमोलोगस में फेस, लिप्स, थंब और इंडेक्स फिंगर लार्ज होते हैं, क्योंकि इन एरियाज में नंबर ऑफ सेंसरी रिसेप्टर्स ज़्यादा होते हैं दूसरे पार्ट से। अब फंक्शंस क्या हैं सोमेस्थेटिक एरिया वन के, तो ये सेंसेशन और परसेप्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, जैसे कि touch, pain, temperature, pressure, proprioception और पैसिव मूवमेंट के लिए। सेंसेशन कॉर्टेक्स तक पहुंचता है बॉडी के कॉन्ट्रालेटरल साइड से, लेकिन ओरल रीजन में सेम साइड या इप्सीलेटरल साइड से, और फेरिंग्स, लैरिंग्स और पेरिनियम में bilaterally. Area one sensory perception के लिए रिस्पॉन्सिबल है। Area three and two sensory इंटीग्रेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। इसके अलावा सेंसरी कॉर्टेक्स के कनेक्शन मोटर कॉर्टेक्स के साथ होते हैं, इसलिए सेंसरी फीडबैक भेजता है प्री मोटर एरिया को और हेड और आईबॉल मूवमेंट में भी हेल्प करवाता है। Tactile localization, two point discrimination, different stimuli की इंटेंसिटी की रिकॉग्नाइज करना और स्टिमुली की सिमिलरिटीज और डिफरेंसेस को रिकॉग्नाइज करने में भी हेल्प करता है। Calculation, body image, external environment की अवेयरनेस और ऑब्जेक्ट का शेप, साइज और टेक्सचर बताने में भी हेल्प करता है। अब सोमेस्थेटिक एरिया टू की बात करते हैं तो ये लेटरल फिशर की तरफ होता है। इसको सेकेंडरी सोमेस्थेटिक एरिया या सोमैटोसेंसरी एरिया टू भी बोलते हैं। ब्रश स्ट्रोक्स या स्किन पर टैपिंग को रिकॉग्नाइज करने में हेल्प करता है ये एरिया। अब बात करते हैं सोमेस्थेटिक एसोसिएशन एरिया। ये एरिया हेल्प करता है ऑब्जेक्ट को आइडेंटिफाई करने में विदाउट विजन। ये एरिया रिस्पॉन्सिबल होता है डिफरेंट सेंसरी मॉडलिटीज को इंटीग्रेट करने के लिए। ये हेल्प करता है ऑब्जेक्ट को रिकॉग्नाइज करने में जब हाथ में दिया जाए और आईज क्लोज हों। कंबाइंड सेंसेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है ये एरिया, जैसे कि स्टीरियोग्नोसिस। अब parietal lobe डैमेज हो तो क्या हो सकता है? तो नंबर वन, क्यूटेनियस सेंसेशन में डिस्टर्बेंसेस होगी अपोजिट साइड में। Number two, kinesthetic sensation disturbances. Number three, tactile localization and discrimination में डिस्टर्बेंसेस।